अब आइए देखते हैं कि अवसर लागत की आलोचनाएँ किन-किन बिंदुओं के आधार पर की जा सकती हैं। आलोचना की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम देखते हैं कि अवसर लागत विशिष्ट साधनों पर लागू नहीं होता। जैसे कि हमने देखा कि अवसर लागत जो है वो किसी वैकल्पिक प्रयोग को दर्शाता है कि कोई व्यक्ति एक व्यवसाय में काम ना करके दूसरे में जाता है तो वो अपेक्षा करता है कि उतना, उतनी न्यूनतम मजदूरी या उतनी न्यूनतम आय उसको हो जितनी कि उसको पहले के व्यवसाय में होती थी। तो जो विशिष्ट साधन होते हैं, यानी कि कुछ साधन ऐसे होते हैं जिनका वैकल्पिक प्रयोग संभव ही नहीं होता, उनको कहीं एक ही जगह पर काम करना उनके लिए जरूरी हो जाता है, तो वहाँ पर ये जो अवसर लागत की बात आती है ये लागू नहीं हो पाती। दूसरी अगर हम बात करें तो उत्पादन के साधनों की जो सभी इकाइयां हैं वो एक समान नहीं होती। ये भी एक आलोचनात्मक बिंदु हो सकता है कि उत्पादन में हम जिन साधनों का प्रयोग करते हैं जैसे भूमि, श्रम, पूंजी, संगठन और साहस, इसके बारे में हमने पहले भी देखा कि अपने आप में ये सभी चीजें महत्वपूर्ण हैं, इनको एक दूसरे से रिप्लेस नहीं किया जा सकता। तो इस प्रत्येक साधन के लिए जो अवसर लागत होती है वो अलग-अलग होती है। वैसे ही हम बात करें तो यहाँ पर जब अवसर लागत की बात आती है तो एक धारणा, एक मान्यता बना दी जाती है कि बाजार में पूर्ण प्रतियोगिता है, लेकिन वास्तव में हमेशा पूर्ण प्रतियोगिता की दशा रहे ऐसा असंभव है या ऐसा मान लेना गलत है। वैसे ही हम कह सकते हैं कि साधन जो होते हैं वो सभी साधन ऐसे नहीं होते जो पूर्ण रूप से गतिशील हैं। जैसे अगर हम भूमि की बात करें तो हम ये नहीं कह सकते कि भूमि को हम यहाँ से उठा के दूसरी जगह ले जाएँ और वहाँ जाके हम उत्पादन करें तो हमको बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा। तो बहुत सारे मशीनें भी ऐसी होती हैं जो खदानों की अगर हम बात करें तो वो जिस स्थान पे है वहीं पे होगा, मछली पालन की अगर हम बात करें तो जहाँ पे हम कर रहे हैं वहीं पे होगा। तो बहुत सारे उद्योग ऐसे होते हैं और उनमें बहुत सारे साधन भी ऐसे लगे रहते हैं जो गतिशील नहीं होते। तो यहाँ पर भी अगर अवसर की बात करें कि दूसरी जगह वो होते तो उस अवसर पर उनको क्या लाभ मिलता या क्या उनकी आय होती, इस आधार पर औसत लागत को कैलकुलेट करना कहीं ना कहीं मुश्किल होता है। अब अगर हम बात करें अवसर लागत के महत्व की, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि अवसर लागत जो है वो एक जो उत्पादन का साधन है उसको न्यूनतम पुरस्कार, मतलब कम से कम उसकी योग्यता के अनुसार या उसकी कार्य क्षमता के अनुसार उसको जो मिलना चाहिए, उसकी जो आय होनी चाहिए वो दिलाता है, वो देने के लिए कहता है। दूसरे इसके महत्व की हम बात करें तो ये उत्पादन लागत में परिवर्तन को भी बताता है, क्योंकि जब हम साधनों में परिवर्तन करते हैं तो जाहिर सी बात है कि उत्पादन लागत भी परिवर्तित हो जाता है। साधनों को अगर हम बढ़ाते हैं तो उत्पादन लागत बढ़ जाती है, घटाते हैं तो घट जाती है। तो किस अनुपात में परिवर्तन हुआ है, किस मात्रा में परिवर्तन हुआ है, वो हम अवसर लागत के आधार पर जान सकते हैं।
ठीक उसी तरह यह कह सकते हैं कि जो अवसर लागत के जो सिद्धांत का जो ये जो बात करते हैं हम, ये कहीं ना कहीं एक आधुनिक विचारधारा है, एक नवीन अवधारणा है जो देखा जाए तो एक मानवीय अवधारणा भी हम इसको कह सकते हैं, क्योंकि ये हमेशा बात करता है कि जो भी श्रमिक हैं या जो भी उत्पादन के साधन हैं उनको कम से कम उनकी योग्यता का पुरस्कार न्यूनतम जो उनको मिलना चाहिए, जितनी उनकी योग्यता है या जितनी उनकी कार्यक्षमता है उतना अवश्य दिया जाना चाहिए। वैसे अगर हम बात करें तो मूल्य निर्धारण में भी ये महत्वपूर्ण बिंदु निभाता है। इस अध्याय के प्रारंभ में ही हमने देखा कि कहीं ना कहीं जब हम आ, मांग और पूर्ति की बात करते हैं तो दोनों का ही प्रभाव कीमत निर्धारण पर होता है। तो मूल्य निर्धारण में भी जब हम किसी वस्तु का मूल्य निर्धारण करते हैं तो हम लागत की बात जरूर करते हैं। हम ये देखते हैं कि लागत जो आई है वस्तु को बनाने में उसमें हम अपना प्रॉफिट यानी कि लाभ जोड़कर फिर हम उस वस्तु का मूल्य निर्धारित करते हैं। तो अवसर लागत भी कहीं ना कहीं मूल्य निर्धारण में सहायक होती है। अब हम देखते हैं लागत विश्लेषण जो है वो अल्पकाल में किस तरह की जाती है। अल्पकाल में अगर हम लागत विश्लेषण की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि यहाँ पर हम इसको दो भागों में बांटकर इसका अध्ययन करेंगे, एक तो स्थिर लागत और दूसरी परिवर्तनशील लागत। पहले भी हमने देखा है कि जो स्थिर लागत है उसका संबंध एक काफी लंबे समय से हम कह सकते हैं कि दीर्घकाल में होने वाला परिवर्तन वो होता है, लेकिन परिवर्तनशील लागत जो होती है वो अल्पकाल के लिए होती है। अब हम ये कह सकते हैं कि स्थिर लागत यानी उन संपत्तियों, उन वस्तु, उन साधनों की लागत होती है जिनमें परिवर्तन थोड़े से या कम समय में अल्पकाल में संभव नहीं हो पाता। यानी अगर उन स्थिर साधनों में परिवर्तन करना है तो काफी समय चाहिए होता है, कम से कम इतना समय चाहिए होता है कि जितने भी स्थिर साधन हैं, जैसे पूंजी है, भूमि है, भवन है, मशीनें हैं, इन सब में परिवर्तन लाया जा सके। यानी कहने का मतलब पूरा का पूरा पैमाना ही परिवर्तित कर दिया जाए, इतना लंबा समय हमको चाहिए होता है। तो जब हम इन साधनों में परिवर्तन करते हैं, जो स्थायी साधन जो होते हैं उत्पादन के, उनमें जब हम परिवर्तन करते हैं तो वो वहां पर जो लागत आती है वो स्थिर लागत है। दूसरी अगर हम परिवर्तनशील लागत की बात करें तो हम देखते हैं कि बहुत सारे साधनों को जब हम स्टॉप कर देते हैं, कुछ भी उसमें चेंज नहीं करते, लेकिन किसी एक साधन को हम चेंज करते हैं। जैसे कि हमने इसके पहले देखा कि उत्पादन के सभी साधनों को स्थायी रख के हमने श्रम यानी कि श्रमिकों की मात्रा में परिवर्तन किया था। तो यहाँ पर कुछ साधन हम मान लेते हैं कि ऐसे हैं जो परिवर्तित किए जा सकते हैं अल्पकाल में, बाकी अन्य साधनों को छोड़कर।
तो अल्पकाल में क्योंकि हम कुछ ही साधनों को परिवर्तित कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पर परिवर्तनशील अनुपातों का नियम लागू होता है और जिन साधनों में हम यहाँ पर परिवर्तन कर सकते हैं वे अल्पकाल के परिवर्तनशील साधन होते हैं। तो कुल मिलाकर हम देख रहे थे कि लागत की अवधारणा, अल्पकाल में लागत विश्लेषण क्या है। तो इस वर्गीकरण के आधार पर हम कह सकते हैं कि स्थिर लागत और परिवर्तनशील लागत जो है, इन दोनों के योग को हम कुल लागत कह सकते हैं। अब जैसे कि हमने देखा स्थिर और परिवर्तनशील लागत को हमने अलग-अलग करके देखा, अब हम देखते हैं कि वास्तव में स्थिर लागत क्या है। स्थिर लागत को हम पूरक लागत भी कहते हैं। अब हम ये देखते हैं कि इसके अंतर्गत कौन-कौन से बिंदु हैं, कौन-कौन सी चीजें इसके अंतर्गत स्पष्ट की जा सकती हैं। तो सबसे पहली बात इसमें ये आती है कि इसमें जो व्यय, जिन व्ययों को शामिल किया जाता है वो स्थायी साधनों पर किया जाने वाला व्यय होता है, जिन्हें हम कहते हैं कि वो हमारे फर्म की स्थायी संपत्तियां हैं। जैसे हम मशीनों पर व्यय करते हैं, बहुत सारे मशीनों उपकरणों का प्रयोग हम करते हैं अपने प्लांट में, अपने व्यवसाय में, तो उन मशीनों पर हम जो व्यय करते हैं या हम भूमि या भवन पर जो व्यय करते हैं, इस प्रकार के हम स्थायी संपत्तियों पर ही इस प्रकार के व्यय को या स्थिर व्यय को हम करते हैं। दूसरा, हम इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि ये ऐसी संपत्तियां होती हैं जिन्हें हम अल्पकाल में बढ़ा या घटा नहीं सकते, जैसे कि इसके पहले भी हमने देखा। ये स्थायी संपत्तियां होती हैं, इनके मूल्य में अगर हमको वृद्धि करनी है तो हमको बहुत ज़्यादा पैसे की ज़रूरत होती है और इतने सीमित समय में हम उसको अरेंज नहीं कर सकते हैं। इसलिए ये माना जाता है कि स्थायी संपत्तियां जो स्थिर संपत्तियां हैं उन, उनमें अगर परिवर्तन करना हो तो हमको दीर्घकाल की आवश्यकता होगी, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि अल्पकाल में इसमें परिवर्तन करना संभव नहीं है। तीसरी, हम इसके अंदर एक बिंदु देखते हैं कि ये उत्पादन के सभी स्तरों पर सामान्य रहते हैं, यानी कि अगर आप उत्पादन को बढ़ा दें या उत्पादन को घटा दें तो आप वहां पर कच्चे माल में परिवर्तन करेंगे या श्रमिकों की संख्या में परिवर्तन करेंगे, लेकिन मशीनों की संख्या या भूमि या भवन की जो स्थिति है वो वैसी की वैसी रहती है, यानी कि सभी स्तर पर समान रहती है। एक सबसे महत्वपूर्ण बिंदु जो इसमें निकल कर आता है वो ये है कि अगर उत्पादन की मात्रा में परिवर्तन हो भी जाता है तो भी इसमें परिवर्तन नहीं होता है। यानी मान लीजिए कि अगर उत्पादन किसी समयावधि में शून्य हो गया तो भी ये जो स्थिर संपत्तियों पर जो व्यय किए जाते हैं वो एज it is रहते हैं, वैसे के वैसे रहते हैं, उसमें किसी प्रकार की कमी नहीं आ पाती। उत्पादन शून्य भी मिल रहा है तो भी इनमें किया जाने वाला व्यय वैसा ही रहता है, जैसे कि हमने इसके पहले कुछ टेबल में देखा। आगे आने वाले जो टेबल और ग्राफ है उनमें हम फिर से देखेंगे कि किस प्रकार उत्पादन के शून्य हो जाने पर भी ये जो स्थायी संपत्तियों की लागत रहती है, स्थिर लागत जो रहती है, वो यथावत बनी रहती है। इस स्थिर लागत को हम प्रोफेसर बेन और प्रोफेसर बेनहम की परिभाषा से और अधिक अच्छे से स्पष्ट रूप से समझेंगे। आइए देखते हैं प्रोफेसर बेनहम और प्रोफेसर बेन की परिभाषा।
प्रोफेसर बेनहम के अनुसार एक फर्म की स्थिर लागत वह लागत है जो उत्पादन की मात्रा के अनुसार परिवर्तित नहीं होती। प्रोफेसर बेन के शब्दों में स्थिर लागत वह लागत है जिसकी कुल राशि अल्पकाल में उत्पादन की मात्रा में परिवर्तन होने पर भी पूर्णतया अपरिवर्तित रहती है। तो आपने देखा कि दोनों ही अर्थशास्त्रियों का लगभग एक जैसा मत है, दोनों ही मानते हैं कि जो स्थिर स्थिर लागत जो होती है वो उत्पादन की मात्रा में परिवर्तन के साथ साथ स्थिर रहती है। किसी भी समय में उत्पादन की मात्रा में बढ़ोतरी या कमी या शून्य हो जाने पर भी इसमें बहुत ज़्यादा परिवर्तन या न के बराबर परिवर्तन देखने को मिलता है। इन दोनों ही परिभाषाओं से स्पष्ट होता है कि किसी भी समय में चाहे उत्पादन की मात्रा बढ़ा दिया जाए या कम कर दिया जाए, या कई बार हम देखते हैं इस टेबल में कि उत्पादन की मात्रा शून्य हो गई है, तो भी हम देखते हैं कि स्थिर लागत में किसी भी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं आया है। अब आइए देखते हैं कि स्थिर लागत में वो कौन-कौन सी लागतें हैं जो इसके अंतर्गत शामिल होती हैं। सबसे पहले हम बात करें जो हमारी स्थायी संपत्तियां हैं, यानी कि जैसे हमने भवन या भूमि मान लिया, तो भूमि के लिए हम जो लगान दे रहे हैं या भवन के लिए हम जो किराया दे रहे हैं, ये हमारी स्थिर लागत हुई। दूसरा, बहुत सारी स्थायी पूंजियां हैं हमारे पास, जैसे बड़ी-बड़ी मशीनें हैं या मोटर व्हीकल्स हैं हमारे बड़े, उन पे जो हम खर्च करते हैं ये भी हमारी स्थायी संपत्तियां हुई, इन पे जो हम खर्च किए वो सारी स्थायी लागत के अंतर्गत आ जाती हैं। उसी तरह दीर्घकालीन ऋण पर ब्याज जो होता है वो भी स्थायी लागतों के अंतर्गत आता है। बहुत लंबे समय के लिए, लंबी समयावधि के लिए हमने जो ऋण लिया हुआ है, उत्पादन में बीच में अगर किसी प्रकार का कोई परिवर्तन भी होता है तो जो लोन आपने लिया है उसका ब्याज तो हमको यथावत पहले जैसे पे करना ही पड़ेगा, तो ये भी स्थिर लागतों के अंतर्गत ही आता है। अब अगर हम बात करें कि बीमा शुल्क की या मशीनों की घिसावट की, तो ये जो व्यय होते हैं, हालांकि छोटे-मोटे व्यय होते हैं, लेकिन लंबे समय तक हमको ये करने पड़ते हैं। अपने प्लांट के लिए अगर हमने बीमा करवाया हुआ है या मशीनों की घिसावट के लिए हमने कोई कोष बनाकर रखा हुआ है, तो उत्पादन की मात्रा कुछ भी हो, कम हो या ज़्यादा हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। ये ऐसे व्यय हैं जो हमेशा लगातार चलते रहते हैं। अब ये तो थी स्थिर लागतों की बात। अब क्योंकि कुल लागत में परिवर्तनशील लागतें भी शामिल हैं, तो आइए देखते हैं कि क्या है परिवर्तनशील लागत। जैसे कि हमने पहले भी देखा कि उत्पादन की मात्रा में परिवर्तन के साथ-साथ, या हम ऐसे कहें कि उत्पादन के साधनों में जब हम वृद्धि करते हैं तो उसके कारण जो उत्पादन में परिवर्तन आता है, उसके साथ-साथ जो लागतें परिवर्तित होती है वही परिवर्तनशील लागत है।
पहले भी हमने देखा है कि जो कुल लागत है वो स्थिर और परिवर्तनशील लागत को मिलाकर बनती है। परिवर्तनशील लागत के बारे में भी हमने जान लिया कि कौन-कौन सी लागतें उसमें शामिल होती हैं। अब क्या संबंध है और कैसे हम कैलकुलेट करते हैं स्थिर और परिवर्तनशील लागत के आधार पर कुल लागत, इसे देखने के लिए आइए हम एक टेबल और ग्राफ का अध्ययन करते हैं।
तालिका सात दशमलव एक। अल्पकालीन परिवर्तनशील लागत में जो लागतें शामिल होती हैं और उसके आधार पर जब हम कुल लागत, स्थिर लागत और परिवर्तनशील लागत निकालते हैं तो उसके लिए हम एक तालिका का निर्माण करते हैं। इस तालिका में हम देख रहे हैं कि उत्पादन की विभिन्न इकाइयां दी हुई हैं और यहाँ पर स्पष्ट हो रहा है कि किस प्रकार उत्पादन की इकाइयों में हम वृद्धि करते जा रहे हैं। साथ में स्थिर लागत, परिवर्तनशील लागत और कुल लागत, ये सारी जानकारी यहाँ पर दी हुई है। हम देखते हैं कि जब हम उत्पादन की इकाइयों में कोई परिवर्तन नहीं करते थे, यानी कि वो शून्य थी, तो स्थिर लागत 500 थी, परिवर्तनशील लागत शून्य थी क्योंकि किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं किया गया और वहां पर कुल लागत 500 थी। जब उत्पादन की इकाई में एक इकाई की वृद्धि की गई तो स्थिर लागत पहले जितनी ही यानी कि 500 ही रही, परिवर्तनशील लागत शून्य से अब 300 हो गई और कुल लागत भी बिल्कुल उसी अनुपात में बढ़ी और 500 से 800 हो गई। तीसरी दशा में जबकि उत्पादन की इकाई एक से बढ़ाकर दो कर दी गई, चूंकि स्थिर लागत में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं होता है इसलिए वो 500 ही रहेगी। परिवर्तनशील लागत 300 से बढ़कर 400 हो गई और ठीक इसी अनुपात में कुल लागत भी 800 से बढ़कर 900 हो गई। उत्पादन की इकाई में और वृद्धि करने पर यानी कि तीन इकाई का प्रयोग करने पर स्थिर लागत में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। परिवर्तनशील लागत पहले जहां पे 400 थी अब वो बढ़कर 450 हो गई और कुल लागत ठीक उसी अनुपात में 900 से बढ़कर 950 हो गई। इस पूरे टेबल में हम देख रहे हैं कि उत्पादन की इकाइयों में उत्तरोत्तर वृद्धि करती जा रहे हैं, जैसे 4 से 5, फिर 6, 7, 8, 9 और 10। यहाँ पर स्थिर लागत में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है, जबकि परिवर्तनशील लागत बढ़ती जा रही है और परिवर्तनशील लागत के अनुपात में ही कुल लागत में भी वृद्धि होती जा रही है। कुल मिलाकर इस तालिका से हम यह बात स्पष्ट कर सकते हैं कि कुल स्थिर लागत यानी कि TFC total fix cost उत्पादन के सभी स्तरों पर स्थिर ही है। जब उत्पादन की मात्रा शून्य है तो भी ये स्थिर है, यानी कि पहले के समान 500 ही है, यानी कि इसका उत्पादन की मात्रा से कोई संबंध नहीं है, ये अपने आप में पूर्णतः स्वतंत्र है।
तीसरे कॉलम यानी कि अगर हम टोटल वेरिएबल कॉस्ट टीवीसी कुल परिवर्तनशील लागत की बात करें तो हम देखते हैं कि उत्पादन की मात्रा के साथ साथ बदलती जा रही है। यानी जब उत्पादन की मात्रा शून्य हो जाती है तो वो भी घटकर शून्य हो जाती है। और जैसे जैसे उत्पादन के किसी एक साधन की इकाइयों में वृद्धि करते जा रहे हैं, उत्पादन, ये जो परिवर्तनशील लागत है, ये भी उत्तरोत्तर बढ़ता जा रहा है। अगर हम कुल लागत की बात करें तो यहाँ पर हम देखते हैं कि इसमें भी परिवर्तन ठीक उसी अनुपात में हो रहा है जिस प्रकार परिवर्तन कुल परिवर्तनशील लागत में हो रहा है। इसका एक कारण ये भी हो सकता है कि अल्पकाल में ये स्थिर लागत पूर्णतः स्थिर रहती है। अब अगर उत्पादन की मात्रा की बात करें तो उत्पादन की मात्रा में परिवर्तन का इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, जबकि परिवर्तनशील लागत उत्पादन की मात्रा में परिवर्तन के साथ साथ बदलती जाती है। कुल लागत होने यानी कि ये कह सकते हैं कि कुल लागत में होने वाले परिवर्तन पर कुल परिवर्तनशील लागत में होने वाले परिवर्तन का प्रभाव पड़ता है। अब जब इस टेबल के आधार पर हम एक ग्राफ बनाते हैं तो हम देखते हैं कि ग्राफ किस प्रकार बनता है। रेखा ओ एक्स पर हम उत्पादन की मात्रा को लेते हैं और रेखा ओ वाई पर हम लागत को लेते हैं। यहाँ पर हम स्थिर लागत, परिवर्तनशील लागत और कुल लागत तीनों के लिए रेखा ओ वाई का प्रयोग करेंगे। सबसे पहले हम स्थिर लागत की बात करें तो हम देखते हैं कि ये उत्पादन की प्रत्येक इकाइयों पर स्थिर है। जब उत्पादन की इकाइयां शून्य थी तो भी ये पाँच सौ रुपए ही था और जब उत्पादन की इकाई अधिकतम दस हो गई तो भी ये पाँच सौ ही था। यानी अगर इसके आधार पर एक ग्राफ का निर्माण किया जाए तो ये एक सीधी सरल रेखा ओ एक्स के समानांतर बन जाती है, जिसे यहाँ पर रेखा एफ एन यानी कुल स्थिर लागत रेखा के नाम से दर्शाया गया है। दूसरी, अगर हम परिवर्तनशील लागत की बात करें तो हम देखते हैं कि परिवर्तनशील लागत उत्पादन की इकाई शून्य होने पर शून्य ही थी। जब उत्पादन की एक इकाई का प्रयोग किया गया तो परिवर्तनशील लागत 300 हो गई। उत्पादन की दूसरी इकाई का प्रयोग करने पर 400, उत्पादन की तीसरी इकाई का प्रयोग करने पर 450, उत्पादन की चौथी इकाई का प्रयोग करने पर 480, उत्पादन की पांचवी इकाई का प्रयोग करने पर 500, उत्पादन की छठवीं इकाई का प्रयोग करने पर 600, सातवीं इकाई का प्रयोग करने पर 750, आठवीं इकाई का प्रयोग करने पर 1000, नौवीं इकाई का प्रयोग करने पर 1500 और दसवीं इकाई का प्रयोग करने पर 2300 हो जाती है। इसके आधार पर जब हम एक वक्र का निर्माण करते हैं तो हम देखते हैं कि परिवर्तनशील लागत के लिए ये टी वी सी वक्र मिलता है, जो कि ये दिखा रहा है कि जैसे जैसे उत्पादन की इकाइयों में वृद्धि करते जाते हैं वैसे वैसे परिवर्तनशील लागत बढ़ती जाती है। अगर हम कुल लागत के लिए वक्र का निर्माण करें तो हम देखते हैं कि जब उत्पादन की शून्य इकाई का प्रयोग किया गया तो कुल लागत 500 था। पहली इकाई यानी एक इकाई का प्रयोग करने पर 800 हो गई, दूसरी इकाई का प्रयोग करने पर 900, तीसरी इकाई के प्रयोग करने पर 950, चौथी इकाई पर 980, पांचवी इकाई पर 1000, छठवीं इकाई पर 1100, सातवीं इकाई पर 1250, आठवीं इकाई पर 1500, नौवीं इकाई पर 2000 और दसवीं इकाई पर 2800 रुपए और दसवीं इकाई पर 2800 हो जाता है। यहाँ पर हमने कुल लागत यानी टीसी वक्र का जब निर्माण किया तो हम देखते हैं कि ये भी उत्पादन की इकाइयों में वृद्धि के साथ-साथ बढ़ता जाता है। साथ में यहाँ पर ये भी देखने को मिल रहा है कि इस पूरे रेखा चित्र में रेखा टी एफ सी फर्म की कुल स्थिर लागत को दिखाती है। अब क्योंकि कुल स्थिर लागत स्थिर है, किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं हुआ है, इसलिए वो एक क्षैतिज सरल रेखा है। यहाँ कुल स्थिर लागत y अक्ष पर F बिंदु के आधार रेखा x के समानांतर खींच दी गई है। इसका एक अर्थ यह भी हो सकता है कि फर्म का उत्पादन शून्य हो जाता है तो भी फर्म को अल्पकाल में स्थिर लागत तो वहन करना ही पड़ता है। अगर टीवीसी की बात करें तो हम देखते हैं कि टीवीसी यानी कि कुल परिवर्तनशील लागत वक्र पहले ये धीमी गति से बढ़ा, लेकिन एक बिंदु के बाद ये तीव्र गति से बढ़ने लगा और ये, ये जो परिवर्तनशील लागत है इसकी प्रवृत्ति हमेशा ऊपर की ओर जाने की रहती है। वास्तव में ये ऐसा इसलिए होता है, ये रेखा हमको बताती है कि उत्पादन में वृद्धि के साथ-साथ परिवर्तनशील लागत भी बढ़ गया। अब कुल परिवर्तनशील लागत, अब कुल परिवर्तनशील लागत वक्र जो है वो मूल बिंदु से बढ़ने से प्रारंभ होता है। इसका अर्थ यह है कि अगर अल्पकाल में फर्म का उत्पादन शून्य हो जाता है तो परिवर्तनशील लागत भी शून्य हो जाती है। टीसी वक्र की हम बात करें तो देखते हैं कि टीसी कुल लागत वक्र है। इस रेखा को परिवर्तनशील और स्थिर लागत दोनों को जोड़कर खींचा गया है। कुल लागत वक्र मूल बिंदु से प्रारंभ ना होकर हम देख रहे हैं यहाँ पे कि एफ बिंदु से ये प्रारंभ हुआ है। इसका एक कारण ये भी है कि अल्पकाल में फर्म के द्वारा उत्पादन नहीं भी किया जाता तो भी कुल स्थिर लागत जो है, कुछ लागतें ऐसी है जो फर्म को वहन करनी ही पड़ती हैं।
ओ क्यू की अगर हम बात करें तो देखते हैं ओ क्यू उत्पादन पर फर्म की कुल लागत के क्यू है। इसमें एल क्यू कुल स्थिर लागत है और के एल कुल परिवर्तनशील लागत है। अब यदि उत्पादन की मात्रा Q1 तक हम बढ़ा देते हैं तो हम देखते हैं कि कुल लागत जो है वो बढ़कर MQ1 हो जाती है। इसमें NQ1 स्थिर लागत है, MN परिवर्तनशील लागत है। इस पूरे रेखा चित्र से ये स्पष्ट हो जाता है कि उत्पादन की मात्रा बढ़ाने पर कुल लागत तो पहले जैसे बनी रहती है, यानी कि LQ बराबर NQ1, लेकिन परिवर्तनशील लागत यानी कि KL जो है वो बढ़कर MN हो जाता है। यही कारण है कि परिवर्तनशील लागत उत्पादन की मात्रा के साथ परिवर्तित होती रहती है।